हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं थोड़ा सा लेट हो गया, दरअसल मैं थोड़ा सा काम कर रहा था तो उस वजह से, पर कोई नहीं, अभी डिस्कशन कर लेते हैं। आज काफ़ी बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिली है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे आपको बैंक निफ्टी में सीधे सीधे प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट देखने को मिला है। वही सेम सिनेरियो आपको निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज में मिला है। यहाँ पे भी आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट देखने को मिला है। अब यहाँ पे आपको देखो दो दो कंफर्मेशन मिल रहे हैं। पहला कंफर्मेशन आपको यहाँ पे प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। दूसरा कंफर्मेशन यहाँ पे आपको बायर्स भी एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मार्केट में काफी बेहतरीन मोमेंटम आया। तीसरा एक और कंफर्मेशन आपको मिल रहा है, आपको फॉलोअर कैंडल भी यहाँ पे मिल रही है, ये भी कंफर्मेशन है। चौथा एक और कंफर्मेशन मिल रहा है आपको। मैंने इंपॉर्टेंट सपोर्ट बताए थे नीचे की तरफ 44,100 और 44,000। अगर आप ध्यान से देखेंगे, इन कैंडल्स पे फोकस करेंगे, मार्केट इन्हीं जोन पे सपोर्ट लेके बाउंस ले चुका। तो चार चार अगर आपको कंफर्मेशन मिल रहे हैं तो सीधे सीधे मोमेंटम मिल रहा है ना आपको मार्केट में। भाई ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के आप मोमेंटम को पकड़ने की कोशिश कर सकते हो। भाई देखो, कोई भी स्ट्रेटजी 100% तो परफेक्ट नहीं होती है, मैं आपको हमेशा कहता हूं। अगर मार्केट में रिवर्सल आता तो आपका एसएल भी हिट हो सकता था, पर लेकिन अगर चार चार कंफर्मेशन मिल रहे हैं, भाई प्रीवियस डे लो का आपको ब्रेकआउट भी मिल रहा है, आपको यहाँ पे बायर्स भी एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको फॉलोअर कैंडल भी मिल रही है, आपको यहाँ पे मार्केट इस वाले सपोर्ट जोन से सपोर्ट भी लेता हुआ दिखाई दे रहा है, और खासकर राउंड लेवल के आसपास से 44,000 का हमारा यहाँ पे एक राउंड लेवल का जोन है। इस जोन से काफी बेहतरीन आपको एक मोमेंटम मार्केट में देखने को मिल रहा है। और क्या चाहिए, आइए अब हम यहाँ पे अगला डिस्कशन करते हैं। देखो निफ्टी 50 का डिस्कशन हम निफ्टी 50 वाली वीडियो में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि निफ्टी 50 का सिनेरियो थोड़ा सा अलग है। इन दोनों में तो आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, लेकिन निफ्टी 50 में अगर आप देखेंगे, निफ्टी 50 में प्रीवियस डे क्लोजिंग का आपको ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है, प्राइस ऊपर से सस्टेन कर रहा है और इस वाले रेजिस्टेंस जोन पे मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। आप इसे आगे एक्सटेंड करेंगे, हमने पहले से ही ड्रॉ करके रखे हुए थे। इसका डिस्कशन हम निफ्टी 50 वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप बैंक निफ्टी पे फोकस करो। अभी मैं आपको कुछ और सिनेरियो भी यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो लॉजिक तो आपको क्लियर क्लियर समझ में आ रहा है। यहाँ पे आपके लिए एक बेहतरीन सी स्ट्रेटजी एक्टिवेट हो रही है, जो कि है प्रीवियस डे लो के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी। अगर आप इन स्ट्रेटजीज के बारे में नहीं जानते, मैं आपको कल ही बताया था कि 40% ऑफ किया गया है, पहली बार 40% ऑफ किया गया है। इससे पहले हमने कभी तक 40% का ऑफर नहीं दिया था। ये नवरात्रों के उसमें आपके लिए लाया गया था। तो जल्दी से इस ऑफर का फ़ायदा उठाइए और अपनी लर्निंग को और भी स्ट्रॉन्ग कीजिए।
और मैं भी दुआ करूंगा कि माता रानी की कृपा आप पे बनी रहे, आप लर्निंग अपनी और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें। तो ये अब हम यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। देखो मोमेंटम काफ़ी बेहतरीन था, अगर आप देखेंगे सीधे सीधे काफ़ी बेहतरीन आपको एक मोमेंटम मार्केट ने दिया है। अब कल का सिनेरियो क्या रहेगा, अब यहाँ पे देखो लॉजिक पे ज़्यादा टाइम तो डिस्कस करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्लियर क्लियर मैंने आपको चार चीज़ें समझा दी कि चार कौन सी आपको अपॉर्चुनिटी मार्केट में देखने को मिल रही थी, सीधे सीधे हमने वो डिस्कस कर दी। अब यहाँ पे एक, चलो मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूँ, यहीं पे समझाऊंगा मैं। अब जो हम डिस्कस कर रहे थे, काफी दिनों से डिस्कस कर रहे हैं कि मार्केट में एक गिरावट आई, उसके बाद एक रेंज में मार्केट चला गया। अभी भी बैंक निफ्टी उसी रेंज में सपोर्ट ले रहा है, तो यानी कि अगर नेगेटिव मोमेंटम आया तो फिर से हमें पता है कि सपोर्ट जोन हमारा कहां पे है, ये हमारी कैसे मदद करता है। भाई देखो, एक तो नई एंट्री बनाने में मदद करता है, एक प्रॉफिट बुकिंग करने में मदद करता है, दूसरी गलत साइड एंट्री लेने में भी मतलब हमें रोक देता है। जैसे आप यहीं पे देखो, अगर आपको पता है कि नीचे सपोर्ट जोन है, आपके साथ डिस्कस किए गए हैं 44,000 और ये 44,100, खुद ही सोच के चलो अगर मार्केट इनसे नीचे जा रहा है, भले यहाँ पे एक फॉलोअर कैंडल भी मिल जाती तब भी हम यहाँ पे ट्रेड करने की नहीं सोचते, क्योंकि नीचे राउंड लेवल बैठा हुआ है। दूसरा हम ये भी देख रहे हैं कि भाई वन डे के टाइम फ्रेम पे अगर सिनेरियो देखें कि मार्केट कहीं ना कहीं अपने सपोर्ट जोन के नजदीक है, इसका मतलब ये नहीं होता कि यहाँ से बाइंग पोजीशन कर लो, क्योंकि ये भी मैंने आपको समझाया है कि ऐसा भी नहीं करना, क्योंकि अगर मार्केट साइडवेज चला गया, चलो आज तो मार्केट ने आपको मोमेंटम दे दिया, अगर मार्केट यहीं पे साइडवेज चला जाए तो जो बाइंग साइड पोजीशन बना के बैठे होंगे उनका भी लॉस हो जाएगा, जो नेगेटिव साइड पोजीशन बना के बैठे होंगे उनका भी लॉस हो जाएगा। तो ऐसे सिचुएशन पे क्या रहेगा, ऐसे सिचुएशन पे आपको चीजें यहाँ पे थोड़ी सी समझनी पड़ेगी, इस वाले सिनेरियो को आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। यहाँ तक क्लियर है? देखो ये इंडिकेशन होते हैं कि भाई आपको कहाँ पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी है, इसलिए मैं इन चीजों पे लॉजिक पे मैं ज्यादा फोकस करता हूँ और वीडियो की शुरुआत में ही मैं लॉजिक सबसे ज्यादा डिस्कस करता हूँ। लेकिन आप वीडियो लाइक नहीं करते, लाइक कीजिए जल्दी से, लाइक टारगेट है 5000 लाइक, जल्दी से लाइक बटन प्रेस कीजिए। आइए अब हम यहाँ पे कल का डिस्कशन समझ लेते हैं कि कल के सिनेरियो को हम थोड़ा सा किस तरीके से देख के चलेंगे। अब जैसे कि हम ये देख रहे हैं, कुछ चीजें हम यहाँ पे नोटिस करेंगे। यहाँ पे नोटिस करने लायक चीजें क्या है, जैसे 13 को भी मार्केट ने इस वाले जोन पे काफी टाइम स्पेंड किया था, हमने ये चीज नोट कर ली। आज भी मार्केट इसी जोन से रिजेक्शन लेके चल रहा है, तो यानी कि ये हमारे लिए कल के दिन काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, तो हम इसे मार्क कर लेंगे पहले ही। ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा सीधे सीधे हो गया Previous Day High हो गया सीधे सीधे, यहां तक समझ में आ गया। ये आपका क्या हो गया, ये हो गया आपका प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये भी हमने मार्क कर लिया। दूसरा हम यहाँ पे एक चीज और मार्क करेंगे, ये भी मार्क कर लो। ये आपके लिए क्या हो गया, ये हो गया आपके लिए प्रीवियस डे लो हो गया आपके लिए। यहाँ तक चीजें क्लियर है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना, एक एक कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है। देखो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए यहाँ पे, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अब यहाँ पे हम डिस्कशन क्या करेंगे, अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो गया आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो मैं फिर से आपसे एक सवाल पूछूँगा, सीधे सीधे मैं आपसे एक सवाल और पूछूँगा कि अगर मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चलना शुरू हुआ तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस कहाँ पे है? प्रीवियस डे हाई पे है आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस। यहाँ तक चीजें समझ में आई, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यही रहेगा। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सीधे सीधे ये है कि अगर आ मार्केट प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर चलना शुरू हुआ, यहीं पे आपकी प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए। पहली चीज हम नोट करेंगे। दूसरी चीज हम ये देखेंगे, अगर मार्केट इसका सीधे से ब्रेकआउट दे रहा है और हम पोजीशन में पहले से बने हुए हैं तो हम पोजीशन में बने रहेंगे। हम क्या करेंगे, अपना स्टॉप लॉस उठा के यहाँ पे शिफ्ट करेंगे। यहाँ तक चीजें समझ में आए, क्लियर होगी, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। दूसरी चीज, अगर मार्केट आपको फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है, इस सिनेरियो का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट यहाँ से आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाता है तो मैं फिर से आपसे सवाल पूछता हूँ, क्या नेगेटिव साइड आप एग्रेसिवली पोजीशन बनाओगे? जवाब क्या आना चाहिए आपके अंदर से? नहीं। क्यों ऐसा आना चाहिए? क्योंकि एक तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया हमारे पास 44,100 का, इसका अगर ब्रेकडाउन मिला है तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो गया 44,000 का, लेकिन हम स्कैल्पिंग जरूर कर सकते हैं नीचे की साइड। एक बात और ध्यान रखना, जो हमारा प्रीवियस डे लो है और ये वाला जोन काफी नजदीक है। कभी आपको प्रीवियस डे लो का ब्रेकडाउन मिले और आप इस सेटअप पे काम करने लग जाओ, ये गलती मत कर देना। मैं हमेशा ये समझाने की आपको कोशिश करता हूं कि अगर आपको कोई स्ट्रेटेजी पता है, कोई सेटअप पता है, उसका मतलब ये नहीं होता कि आप सीधे ही उस पर काम करने लग जाएं। आपको ये भी नॉलेज होनी चाहिए कि कब उस पर काम करना है, कब अवॉइड करना है। इसलिए आपको जो मेन मेन सेटअप है उनमें केस टू समझाए गए हैं और आप उन केस टू को हर जगह अप्लाई करेंगे अगर आपको नज़दीकी सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल 40% का ऑफ चल रहा है, आप जाके ऑफर को एंजॉय कर सकते हैं। अगर मान के चलो आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल जाती है, उस सिनेरियो पे क्या करेंगे? उस सिनेरियो पे हम अपना पूरा फोकस प्रीवियस डे हाई पे रखेंगे। अगर मार्केट इसी के आसपास आपको गैप अप ओपनिंग दे रहा है, अगर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दे रहा है तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर सीधे ब्रेकआउट दे रहा है तो इसे रुकने देंगे, एक रिट्रेसमेंट बनने देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यानी कि अगर एक प्राइस एक्शन बनाता है, कोई बुलिश कैंडल बनाए या कोई बुलिश चार्ट पैटर्न बनाए, बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न बनाए, इस तरह का अगर आपको सिनेरियो देखने को मिले तो वो और भी ज़्यादा अच्छी बात है। वहीं पे अगर मार्केट यहाँ पे गैप अप ओपनिंग देकर रिवर्सल देता है तो पहला सपोर्ट आपके लिए बनेगा प्रीवियस डे क्लोजिंग पे, और नीचे के सपोर्ट की पॉसिबिलिटीज क्या है वो आपको आइडिया है। वहीं पे अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग मिल जाए, इस सिनेरियो पे क्या करेंगे? इस सिनेरियो पे नेगेटिव साइड पोजीशन बनाने से बचना। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि अगर नीचे की तरफ हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है 44,100 और एक है 44,000। अगर इन्हीं जोन में आपको गैप डाउन ओपनिंग मिल जाती है, इसी के आसपास गैप डाउन ओपनिंग मिल जाती है, अगर मार्केट ने सपोर्ट लेके बाउंस लिया तो फिर तो हमें पता है कि रेजिस्टेंस की पॉसिबिलिटीज कहाँ कहाँ पे हो सकती है। लेकिन अगर मार्केट ने नेगेटिव साइड चलना शुरू करा तो सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग पे फोकस करेंगे, क्योंकि नीचे काफी सपोर्ट हो जाएंगे। एक ये सपोर्ट हो गया, प्रीवियस डे लो का सपोर्ट हो गया और 44,000 का हो गया। तो दोस्तों अगर कंटेंट पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक करना, कमेंट करके बताना एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, नए हो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.